नमस्कार, स्वागत है आपका स्टेट न्यूज बुलेटिन में और मैं हूं आपके साथ अदिति। चलिए खबरों पर जाने से पहले नजर डाल लेते हैं हेडलाइंस पर। भारत में हुई टीके की कमी, महाराष्ट्र कर्नाटक ने रोका टीकाकरण अभियान। पश्चिम बंगाल में दो भाजपा विधायकों ने दिया इस्तीफा, चुनाव में मिली हार से थे निराश। प्रधानमंत्री मोदी पर राहुल गांधी का ट्वीट, कहा वैक्सीन, ऑक्सीजन और दवाओं के साथ प्रधानमंत्री भी हुए गायब। और अब खबरें विस्तार से। महाराष्ट्र और कर्नाटक में कोविड 19 रोधी टीके की कमी के चलते राज्य सरकार ने 18 से 44 उम्र समूह के लोगों के लिए टीकाकरण अभियान को अस्थायी तौर पर रोकने और टीके की उपलब्ध खुराकों का इस्तेमाल 45 साल से ज्यादा समूह के लिए करने का फैसला किया। महाराष्ट्र के स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे और कर्नाटक के स्वास्थ्य मंत्रालय ने इस बारे में जानकारी दी। महाराष्ट्र में राज्य मंत्रिमंडल की बैठक के दौरान ये फैसला लिया गया। मंत्री ने कहा, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने महाराष्ट्र सरकार को सूचित किया है कि 20 मई से राज्य को 1.5 करोड़ कोविशील्ड टीका मुहैया करा पाएगी। टोपे ने कहा, 45 साल से ज्यादा उम्र समूह वाले के लिए टीकाकरण के लिए टीके की पर्याप्त आपूर्ति नहीं हुई, इसीलिए राज्य मंत्रिमंडल ने ये फैसला किया है। पुणे की Serum Institute of India Covishield टीके का निर्माण करती है, जबकि भारत बायोटेक कोवैक्सीन टीके बनाती है। मंत्री ने कहा कि सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को 20 मई से कोविशील्ड टीके की आपूर्ति करने के बारे में अवगत कराया। आपूर्ति मिलने पर 18 से 44 उम्र समूह के लिए टीकाकरण अभियान बहाल हो जाएगा। पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव में निर्वाचित हुए भाजपा सांसद जगन्नाथ सरकार और निशित प्रमाणिक ने बुधवार को सदन की सदस्यता से इस्तीफा दे दिया। राणाघाट से सांसद जगन्नाथ सरकार और कूच बिहार से सांसद प्रमाणिक ने विधानसभा जाकर अध्यक्ष बिमान बनर्जी को अपना त्यागपत्र सौंपा। प्रमाणिक ने कहा, भाजपा नेतृत्व के निर्देश पर वे विधायक पद से इस्तीफा दे रहे हैं। भाजपा ने पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव में दो अन्य लोकसभा सांसदों बाबुल सुप्रियो और लॉकेट चटर्जी के अलावा राज्यसभा सांसद स्वप्नदास गुप्ता को मैदान में उतारा था। हालांकि वे चुनाव हार गए। जगन्नाथ सरकार ने कहा, भाजपा ने पिछले विधानसभा चुनाव में मिली तीन सीटों से काफी अच्छा प्रदर्शन कर इस बार 77 सीटों पर जीत दर्ज की। अनुभवी लोगों को जोड़ने के लिए सांसदों ने विधानसभा चुनाव मैदान में उतारा। उन्होंने कहा, पार्टी राज्य में सरकार गठन के अपने लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर सकी।
कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने गुरुवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि ऐसे समय में जब देश कोविड 19 महामारी का सामना कर रहा है, टीके, ऑक्सीजन और दवाओं के साथ प्रधानमंत्री भी गायब हैं। राहुल ने ट्वीट किया, वैक्सीन, ऑक्सीजन और दवाओं के साथ साथ प्रधानमंत्री भी गायब हैं। बचे हैं तो बस सेंट्रल विस्टा, दवाओं पर जीएसटी और यहाँ वहाँ प्रधानमंत्री के फोटो। गौरतलब है कि कोविड 19 के प्रबंधन को लेकर राहुल गांधी प्रधानमंत्री पर लगातार हमले बोल रहे हैं और देश में संक्रमण के बढ़ते मामलों के मद्देनजर ऑक्सीजन, दवाओं और टीकों की हो रही कमी के लिए सरकार की आलोचना कर रहे हैं। खबर पोखरण से है, जहां विधानसभा के नाचना थाना क्षेत्र में 10 दिन पहले हुई युवक की संदिग्ध मौत का पुलिस ने खुलासा किया। पुलिस ने बताया कि युवक की हत्या उसके पिता मुकेश कुमार ने अपनी बहू युवक हीरालाल की हत्या मृतक के पिता और उसकी पत्नी ने मिलकर की। प्रेम प्रसंग के चलते युवक के पिता और पत्नी ही उसके हत्यारे निकले। नाचना पुलिस उपाधीक्षक हुक्माराम विश्नोई ने जानकारी देते हुए बताया कि मृतक युवक के छोटे भाई ने नामजद मुकदमा दर्ज कराया था, जिसके बाद मृतक के शव को 10 दिन बाद कब्र से निकालकर मेडिकल बोर्ड से पोस्टमार्टम कराया गया। पुलिस ने मामला दर्ज कर अनुसंधान जारी रखते हुए मृतक की पत्नी से जब कड़ाई से पूछताछ की तो अपनी पत्नी ने ससुर मुकेश कुमार के साथ मिलकर हत्या करना कबूला। पुलिस ने बताया कि पूछताछ के दौरान मृतक की पत्नी ने बताया कि मृतक को रात को नींबू की शिकंजी में नींद की गोलियां दी, उसके बाद दोनों ने मिलकर हीरालाल को करंट दे दिया। पुलिस ने बताया मृतक की पत्नी के अपने ससुर के साथ अवैध संबंध थे, जिसके चलते ससुर बहू ने मिलकर हीराराम को मौत के घाट उतारा।
पच्चीस चार इक्कीस की रात्रि को आसकंदरा में हीरालाल की संदिग्ध मृत्यु हो गई, जिसको छब्बीस को दाह संस्कार कर दिया गया। आठ दस दिन बाद उसके भाई ने थाने में आके रिपोर्ट दी कि मेरे भाई की हत्या हुई है, जिसमें उसकी पत्नी पार्ले जी और उसके साले का नामजद किया गया। उसके बाद सबको तहसीलदार पोकरण व नाचना सीआई साहब और मैं स्वयं मौके पे गए, मेडिकल बोर्ड से पोस्टमार्टम करवाया और विसरा वगैरह लिए। उसके बाद जो जांच की गई उसमें ये तथ्य सामने आया कि पार्ले जो मुकेश कुमार की, की पुत्रवधु है उसके और इसके आपस में अवैध संबंध थे, जिसको ये पीर गई थी उसी दिन बुलाया और नींबू की शिकंजी में नींद की गोलियां देके रात्रि को करंट देके हत्या करना जानकारी में आया।
प्रदेश में जहां कोरोना के आंकड़े लगातार बढ़ रहे हैं, सरकार 24 मई तक लॉकडाउन लगा चुकी है, लेकिन जयपुर के चोमू कस्बे के दुकानदारों को सरकार का लॉकडाउन रास नहीं आ रहा। दुकानदारों को कोरोना वायरस का डर भी नहीं है, क्योंकि तस्वीरें यही बयां करती हैं। दुकानदारों की लापरवाही कहीं दूसरे लोगों पर भारी ना पड़ जाए। कपड़े के दुकानदार चोरी छुपे अपनी दुकानें खोल रहे हैं। दुकान में ग्राहकों को अंदर बैठाकर बाहर से शटर बंद कर ताला लगा दिया जाता है। जब खरीदारी पूरी होती है तो दुकानदार ग्राहकों को बाहर निकाल देते हैं। पिछले कई दिनों से ऐसा सिस्टम चल रहा है। वहीं पुलिस ने अब तक एक दर्जन से ज्यादा दुकानदारों के खिलाफ महामारी अधिनियम के तहत मामले दर्ज किए हैं। लापरवाही करने वाले दुकानदारों को गिरफ्तार किया गया है। ऐसा ही सदर बाजार में शिवम कलेक्शन नामक दुकान पर दबिश दी गई, जहां दुकान में ग्राहकों को बैठाकर कपड़े बेचे जा रहे थे। पुलिस ने जब शटर खुलाया तो ग्राहकों की भीड़ देखकर पुलिस भी दंग रह गई। पुलिस ने दुकानदार राजेंद्र को गिरफ्तार कर लिया है। थानाधिकारी हेमराज सिंह गुर्जर ने कहा कि किसी भी तरह से कोई भी लॉकडाउन का उल्लंघन करेगा तो उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने शहर के तमाम दुकानदारों को हिदायत दी है कि जबरन कार्रवाई के लिए मजबूर ना करें। खबर रायसिंह नगर से है, जहां कोरोना महामारी से पनपे मुश्किल हालातों के बीच स्थानीय विधायक बलबीर लूथरा लगातार सक्रिय भूमिका में नजर आ रहे हैं। उन्होंने रायसिंह नगर राजकीय चिकित्सालय का औचक निरीक्षण कर कई अहम फैसले लिए। चिकित्सालय स्टाफ से बात कर वैक्सीनेशन सेंटर किसी अन्य राजकीय भवन में स्थानांतरित करने की अनुशंसा की। उन्होंने कहा, चिकित्सालय में जिस तरह वैक्सीन किया जा रहा है, जगह की कमी के चलते सामाजिक दूरी के नियमों की पालना नहीं हो सकती। ऐसे में संक्रमण फैलने का खतरा बना रहेगा। विधायक लूथरा ने मीडिया से बात करते हुए राज्य सरकार पर निशाना साधा। उन्होंने कहा, गहलोत सरकार कोरोना से लड़ने के लिए अच्छा प्रबंधन नहीं कर सकी, जिसके चलते ग्रामीण क्षेत्रों में तेजी से कोरोना संक्रमण फैल रहा है। पहली लहर के बाद एक साल का समय था। इस अवधि में सरकार चाहती तो पंचायत स्तर पर कोरोना रोकथाम के लिए प्रबंध किए जा सकते थे। उन्होंने कहा, महामारी से सबको मिलजुल कर लड़कर ही हराना होगा। गौरतलब है, विधायक लूथरा ने 18 से 44 साल के व्यक्तियों की वैक्सीनेशन के लिए विधायक स्थानीय क्षेत्र विकास कोष से 3 करोड़ रुपए दान दिए हैं।
की का जायज़ा लेने के लिए सीएचसी रायसेन में विजिट किया। मेरे साथ चेयरमैन साहब, पार्षद और मंडी के गणमान्य नागरिकगण थे और मैंने यहाँ व्यवस्था में देखा कि जहाँ वैक्सीन लगाने का कार्यक्रम है वो जगह थोड़ा संकीर्ण है और नीचे जहाँ टेस्टिंग हो रही है वहाँ भी थोड़ा दिक्कत ये आ रही है कि जब भी पेशेंट उन पर वैक्सीन लेने जाता है तो उसको संक्रमण होने का ज़्यादा खतरा है। तो मैंने डॉक्टर साहब से ये कहा है कि इसको वैक्सीनेशन की जो जो अलग जगह है, कोई सार्वजनिक नगर पालिका, स्कूल, कोई और खुली जगह जहाँ मिल जाए वहाँ वैक्सीनेशन लगाने का कार्यक्रम रखा जाए और जो स्वस्थ पेशेंट है उनका नीचे हाल में उनको ट्रीटमेंट किया जाए और जो इसका कोविड टेस्ट है वो पहली मंजिल पे किया जाए। और इसके लिए मैं एमएलए कोटे से भी पूर्व में भी मैंने ऑक्सीजन सिलेंडर, ऑक्सीजन कंसनट्रेटर और ये ऑक्सीमीटर वगैरह जो भी बारह लाख तिरसठ हज़ार की अनुशंसा की थी और युवाओं के लिए भी मैंने तीन करोड़ की अनुशंसा की है जो वैक्सीन लग रही है, जो कि फ्री वैक्सीन लगनी, वैक्सीनेशन होना चाहिए, क्योंकि पैंतालीस से ऊपर वाले तो केंद्र सरकार फ्री वैक्सीनेशन दे रही है। तो इसके लिए हम सब, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी का विधायक हो या सत्ता दल का विधायक हो, सभी लोग इस महामारी में हम सब मिलजुल कर इस लड़ाई को लड़ेंगे और इस कोरोना पर हम जंग जीतेंगे। मैं आप लोगों से निवेदन करना चाहता हूं कि जो राजस्थान की गहलोत सरकार है उसकी जो प्रबंधन नीति ठीक नहीं थी, क्योंकि एक साल पहले जब महामारी आई उस टाइम में एक साल पड़ा था जब सभी विशेषज्ञ बता रहे थे कि कोरोना महामारी की दूसरी लहर आएगी और उसका संक्रमण बड़ी तेज़ी से फैलेगा। आज सबसे बड़ी समस्या है कि गांवों में इसका संक्रमण बहुत तेज़ी से फैल रहा है, युवा और बच्चे इसकी चपेट चपेट में आ रहे हैं और राजस्थान सरकार ने ग्रामीण क्षेत्र में किसी भी प्रकार का कोविड की रोकथाम के लिए कोई भी प्रबंध नहीं किया गया, न कि पंचायत समिति स्तर पर, न पीएचसी में। और, और हालत ये है कि शहर में इतने मतलब डेथ डेथ हो रही हैं कि आप उसकी कल्पना नहीं कर सकते। संक्रमण तेज़ी से फैल रहा है। एक साल में मेरे यहाँ, मैं ज़्यादा बात नहीं लंबी चौड़ी करता, रायसेन कॉन्स्टिट्यूएंसी की बात करूँगा, तीन सीएससी हैं, रायसेन नगर, विजयनगर और सिमेजा। जो हालात जो दस साल पहले थे वह जस के तस आज भी सीएससी के हुई हैं। न तो यहाँ कोई ऑक्सीजन सिलेंडर है, न गैस वेंटिलेटर है, न कोई बेड की व्यवस्था है। खासकर कोविड के मरीजों को उपचार के लिए यहाँ कोई व्यवस्था नहीं है। जैसे ही कोविड का पेशेंट आता है तो तुरंत जिला मुख्यालय उसको रेफर कर दिया जाता है। जिला मुख जिला मुख्यालय पे भी सीमित संसाधन होने के कारण वहाँ भी सबका ट्रीटमेंट नहीं किया जाता है। हालत ये है, लोग नीचे ज़मीन पे लिट लिट कर इलाज करवा रहे हैं। और सबसे बड़ी समस्या है कि प्राइवेट हॉस्पिटलों में इसको कोई अथोराइज नहीं किया गया। प्राइवेट हॉस्पिटलों में ऑक्सीजन की व्यवस्था नहीं है, सिलेंडर की व्यवस्था नहीं है, वेंटिलेटर नहीं है। यदि प्राइवेट हॉस्पिटलों में ऑक्सीजन की व्यवस्था हो जाए तो फिर भी कोविड का उपचार किया जा सके। मैं राजस्थान सरकार से भी पत्र भी लिख चुका हूँ, आग्रह भी कर चुका हूँ कि प्राइवेट हॉस्पिटलों को अथोराइज किया जाए, उनको ऑक्सीजन सिलेंडर उपलब्ध कराया जाए ताकि कोविड पेशेंटों का उपचार किया जा सके। सभी मंडियों में से जितने भी ऑक्सीजन सिलेंडर थे उनको जब्त कर जिला मुख्यालय भेज दिया गया है और जितने भी जहाँ जहाँ प्लांट लगे थे छोटे मोटे प्राइवेट उनको भी सीज कर दिया गया है। कोई भी प्राइवेट सेक्टर का बंदा वहाँ से ऑक्सीजन सिलेंडर नहीं भरवा सकता। इस प्रकार हमारे क्षेत्र में हालत बड़े दयनीय हैं, बदतर हैं। मैं राजस्थान सरकार से, गहलोत सरकार से, गहलोत जी से निवेदन करना चाहूँगा कि इस पर थोड़ी संवेदनशीलता दिखाते हुए ऑक्सीजन सिलेंडर, वेंटिलेटर सारी की सारी व्यवस्था करा के, खासकर ग्रामीण क्षेत्र में जहां हमारे सत्तर पचहत्तर लोग रहते हैं, वहां भी इसकी सुविधा मुहैया, चिकित्सा सुविधा मुहैया कराई जाए ताकि ग्रामीण क्षेत्रों को इसका लाभ मिल सके।
विधायक जी, एक परेशानी भी आई है लोगों को। सांवसर ग्राम पंचायत से एक बुजुर्ग महिला मरी है, परंतु उसका परिवार जब कोविड जांच कराने गया समेजा कोठी आपके, तो वहाँ उसकी जांच नहीं हुई। कहते जी आपको बुखार नहीं है, खांसी नहीं है, आप क्यों जांच कराए? वो परिवार कह रहा है कि मैं जांच कराना चाहता हूँ क्योंकि मेरे परिवार में मर्ग हुई है, कोविड से हुई है, तो वो उसके बारे में आप बताइए।
यही तो समस्या आ रही है ना भी, जहाँ जांच उपलब्ध नहीं हो रही तो वो जब पेशेंट अपनी जांच करवाने के लिए तैयार है तो डॉक्टर्स को संवेदनशीलता दिखाते हुए उसको उसकी जांच करनी चाहिए, उसको यदि पॉजिटिव है नेगेटिव उसी प्रकार के ट्रीटमेंट करना चाहिए। यदि ऐसी बात सामने आई तो मैं उसकी इंक्वायरी करके पूरे उसका उसके विरुद्ध मतलब कोई कार्रवाई भी करनी पड़े तो हम उसकी कार्रवाई करवाएंगे।
खबर संगरिया से है, जहां डेरा बाबा कमलदेव ट्रस्ट द्वारा पत्रकारों को सम्मान दिया गया। संत कमलदेव ने कहा, कोरोना महामारी से लड़ने में पत्रकार सकारात्मक और उत्साहवर्धन लेख और समाचार लेकर समाज को नई दिशा प्रदान करते हैं। उन्होंने कहा, पत्रकारों की भूमिका कोरोना पीड़ितों को संबल देना है। संत कमलदेव के अनुसार कोरोना पीड़ितों की सहायता के लिए ट्रस्ट अग्रणी रहेगा। मास्टर हरप्रीत सिंह ने कहा कि पत्रकार कुरीतियों, अच्छाइयों को समाज के सामने दर्पण के रूप में प्रस्तुत करता है। समाज की समस्याओं के लिए प्रशासन और समाज के बीच महत्वपूर्ण कड़ी का कार्य करता है। ट्रस्ट के सेवादार प्रीतपाल सिंह मांगो ने कहा कि ट्रस्ट आज भी सेवा, बस्तियों और फ्रंटलाइन वर्कर्स में गर्म काढ़े, मास्क और सैनिटाइजर का वितरण कर रहा है। इस अवसर पर आयुर्वेदिक शुष्क काढ़े का वितरण भी किया गया। खबर जालौर के आहोर से है, जहां वर्तमान में पूरे विश्व में कोहराम मचा रही कोरोना महामारी को लेकर राज्य की कांग्रेस सरकार की अव्यवस्थाओं को लेकर विधायक राजपुरोहित ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा, कोरोना महामारी में राज्य की कांग्रेस सरकार आम जनता के साथ नाइंसाफी कर रही है। भारत सरकार कई योजनाओं को देने को बावजूद भी उसका लाभ जनता को नहीं मिल पा रहा। जैसे केंद्र सरकार ने पीएम केयर फंड के माध्यम से भेल कंपनी द्वारा राजस्थान को 1500 वेंटिलेटर्स उपयोग में दिए, लेकिन पीएम केयर्स का लोग होने से जनता की सेवार्थ हेतु उपयोग में नहीं ला पाए हैं। केंद्र सरकार और प्रधानमंत्री मोदी की लोकप्रियता बढ़ जाएगी, ऐसे में राज्य सरकार ने इसे मंजूरी नहीं दी। इसी तरह विधायक छगन सिंह राजपुरोहित ने कहा कि वैक्सीनेशन के लिए भारत सरकार ने वैक्सीन कोविशील्ड और कोवैक्सीन प्रभावित दवाई को राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों को सोलह दशमलव तैंतीस करोड़ खुराकें निःशुल्क दी। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत भारत सरकार ने 80 करोड़ लाभार्थियों को लाभान्वित किया। वहीं राजस्थान में 16 ऑक्सीजन प्लांट लगाए जाएंगे। विधायक ने कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि राज्य की कांग्रेस सरकार असफल हुई है।
खबर सूरतगढ़ से है, जहां नर्सिंग दिवस पर फ्लोरेंस नाइटिंगेल की याद में आज सूरतगढ़ से राजकीय चिकित्सालय में तैनात सभी नर्सिंग कर्मियों जो कोरोना काल की संकटकालीन घड़ी में वैक्सीनेशन, सैंपलिंग और हॉस्पिटल वार्ड में अपनी जान की परवाह किए बिना सराहनीय सेवा दे रहे हैं, ऐसे नर्सिंग दिवस के अवसर पर श्याम सखा मंडल श्याम सखा मंडल द्वारा समस्त नर्सिंग स्टाफ को फूल मालाएं पहनाकर पुष्प वर्षा की गई। साथ ही पानी का ठंडा गर्म पानी रखने वाली बड़ी बोतल उपहार स्वरूप भेंट की। मुख्य अतिथि ने नर्सिंग कर्मियों पर पुष्प वर्षा कर माला पहनाई, वहीं सभी को पानी की बोतल उपहार स्वरूप देकर सम्मानित किया। श्याम सखा मंडल ने नर्सिंग कर्मियों की सेवा की सराहना की तथा कहा कि आज वे कोरोना फ्रंटलाइन के योद्धा हैं, जो जान की परवाह किए बिना खतरनाक बीमारी से पीड़ित मरीजों की सेवा में लगे हैं। खबर सूरतगढ़ से है, जहां हाईवे पेट्रोलिंग का इंस्पेक्टर वाहन दुर्घटनाग्रस्त हो जाने पर उसमें सवार दो कांस्टेबल घायल हो गए। उपचार के लिए उन्हें सूरतगढ़ के ट्रोमा सेंटर ले जाया गया। हादसे की सूचना मिलने के बाद डीएसपी शिवरतन गोदारा ने भी राजकीय चिकित्सालय पहुंचकर कांस्टेबलों की कुशलक्षेम पूछी। जानकारी के अनुसार अनूपगढ़ सड़क मार्ग पर गांव सिलवानी में नाकाबंदी कर इंस्पेक्टर गाड़ी पर सवार एक सहायक उपनिरीक्षक सहित दो कांस्टेबल सूरतगढ़ की ओर आ रहे थे कि मानकसर गांव के समीप सड़क के बीच एकाएक गोवंश के आ जाने से चालक गाड़ी पर नियंत्रण खो बैठा। इंटरसेप्टर गाड़ी डिवाइडर से टकराकर दुर्घटनाग्रस्त हो गई। सूचना मिलने के बाद सिटी पुलिस मौके पर पहुंची और घायलों को राजकीय चिकित्सालय स्थित ट्रोमा सेंटर में इलाज के लिए भर्ती किया। दुर्घटना में साथ बैठा उपनिरीक्षक बाल बाल बचा। बता दें, ये गाड़ी प्रतिदिन सूरतगढ़ अनूपगढ़ सड़क मार्ग पर वाहनों की गति कागजात संबंधित कार्य को अंजाम देती है। रोजाना की भांति गाड़ी इस कार्य को अंजाम देने वापस लौट रही थी कि दुर्घटना का शिकार हो गई। अब खबर सिरोही से है, जहां देश कोरोना महामारी के भीषण संकट से जूझ रहा है, लेकिन इस महामारी के दौर में भी जिम्मेदार सरकारी महकमे के अधिकारी और कर्मचारियों के साथ गांव के मुखिया कमाई का अवसर ढूंढ रहे हैं। ये हमें इसलिए कहना पड़ रहा है क्योंकि सिरोही जिले के आबू रोड तहसील में गुरुवार को ग्राम पंचायत के टेंडर प्रक्रिया की कॉपी जमा करवाने का अंतिम दिन था। इस दौरान कुछ ठेकेदार ग्राम पंचायत किवरली, आमथला और चंडेला गांव पहुंचे, लेकिन हैरत की बात यह है कि घंटों इंतजार करने के बाद भी ग्राम पंचायतों के ताले नहीं खुलना जिम्मेदारों की कार्यशैली पर गंभीर सवाल खड़े करता है, जबकि टेंडर प्रक्रिया की कॉपी जमा करवाने का दिन पूर्व निर्धारित था, उसके बावजूद भी जिम्मेदारों का न पहुंचना भारी भ्रष्टाचार की ओर इशारा करता है। टेंडर की कॉपी जमा करवाने आए ठेकेदारों ने कई गंभीर आरोप लगाए हैं। इस भ्रष्ट सिस्टम की पूरी पोल खोल कर रख दी। सवाल उठता है कि ग्राम पंचायतों पर टेंडर प्रक्रिया के दिन ही ताले क्यों लगाए गए? आबू रोड पंचायत समिति की आमथला, किवरेली और चंडेला ग्राम पंचायत में टेंडर कॉपी जमा कराने की अंतिम तारीख थी, लेकिन कार्यालय पर ताले लटके मिले।
तो वहीं दूसरी तरफ ठेकेदार समय निकलने के बाद निविदा में भाग नहीं ले पाएंगे। ग्राम पंचायत के सरपंच और ग्राम विकास अधिकारी आसानी से चहेतों को टेंडर आवंटित कर देंगे। ग्राम पंचायतों के टेंडर प्रक्रिया में पारदर्शिता के नाम पर हर बार बड़ा घोटाला हो रहा है। केवल चहेते ठेकेदारों के टेंडर जमा हो रहे हैं और बाकी लोग इंतजार कर रहे हैं। ऐसे में राज्य सरकार को इस पूरे प्रकरण की निष्पक्ष जांच कर दोषियों के खिलाफ कार्रवाई की पहल करनी होगी, ताकि कुछ हद तक भ्रष्टाचार पर अंकुश लगाने में सफलता मिल सके।
मैं अभी पिछले एक घंटे से इस पंचायत में बैठा हूं और आज टेंडर कॉपी लेने का समय है, दिन है और समय लगभग 10 बजे से चालू होता है और अभी न तो कोई ग्राम विकास अधिकारी यहाँ पे है और न यहाँ पे सरपंच साहब मौजूद हैं। तो ये जो समय दिया है वो मतलब किस लिए दिया है? अगर अगर इस प्रकार से मतलब इनकी व्यवस्था है तो टेंडर कॉल नहीं करने चाहिए थे।
तो वहीं खबर श्रीगंगानगर के राजियासर से है, जहां कोरोना संक्रमण के चलते अब निजी बस संचालक दोहरी मार झेलने पर मजबूर है। निजी बस संचालक सुभाष ओझा ने बताया कि क्षेत्र में बढ़ते कोरोना संक्रमण के चलते राज्य सरकार द्वारा निजी परिवहन पर रोक लगा दी गई है, लेकिन उन्हें टैक्स में कोई छूट नहीं दी गई। ऐसे में घर पर खड़ी बसों के टैक्स का भुगतान करना पड़ रहा है। उन्होंने राज्य सरकार से टैक्स माफ करने, इंश्योरेंस आगे बढ़ाने की मांग की है। उन्होंने कहा कोरोना और इंश्योरेंस आगे बढ़ाया जाए। उन्होंने कहा कोरोना के चलते उनका टैक्स माफ किया जाए। उन्होंने राज्य सरकार से टैक्स माफ करने, इंश्योरेंस आगे बढ़ाने की मांग की है। उन्होंने कहा कोरोना और लॉकडाउन की वजह से निजी बस न चलने से बस संचालकों को दोहरी मार झेलनी पड़ रही है। इसलिए जब तक लॉकडाउन के चलते बसें न चलें तब तक बसों का टैक्स माफ किया जाए, बीमा अवधि को बढ़ाया जाए और फाइनेंस कंपनियों से किश्तों का ब्याज माफ कराया जाए।
हमारी ग्रामीण क्षेत्र में चलने वाली सभी रूटों की बसें दस दिन से खड़ी है। जब तक लॉकडाउन रहेगा तब तक हमारी सभी ग्रामीण रूट की बसें बंद रहेगी। हम राज्य सरकार से यही मांग करते हैं, ग्रामीण क्षेत्र में चलने वाली सभी बसें खड़ी है, उनका टैक्स माफ़ किया जाए। जब तक जितने दिन खड़ी रही उतने दिन का टैक्स माफ़ किया जाए, ताकि बस चालकों को राहत मिल सके। हमारा कुछ टैक्स माफ़ किया जाए, यही मांग है हमारी।
और इसी के साथ फिलहाल स्टेट न्यूज बुलेटिन में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए DPK NEWS के साथ। नमस्कार।